rajesh Khanna के स्टारडम का जलवा ऐसा था कि उस दौर की हर लड़कियां उन पर फिदा हो जाती थीं। हिंदी सिनेमा के पहले सुपरस्टार rajesh khanna और एक्ट्रेस डिम्पल कपाड़िया की लव स्टोरी से जुड़े कई किस्से आपने सुने होंगे और खुद डिम्पल ने rajesh khanna के सामने अपने प्यार का इजहार किया था। फिल्मी कहानी की तरह शुरू हुई इस प्रेम कहानी का कुछ सालों बाद ही अंत हो गया। डिम्पल ने एक फ्लाइट में पहली बार rajesh khanna को प्रपोज किया था और पहली बार प्यार का इजहार करने के बाद खुशी के मारे उनकी रातों की नींद भी गायब हो गई थी। डिम्पल के लिए ये सब किसी सपने के सच होने जैसा ही था। डिम्पल ने अपने करियर की शुरुआत में ज़्यादा सोच विचार ना करते हुए फटाफट rajesh khanna से शादी कर ली। उस वक्त डिम्पल की उम्र काफ़ी कम थी। यहाँ तक कि डिम्पल ने अपनी पहली डेब्यू फिल्म बॉबी के पूरे होने का भी इंतज़ार नहीं किया और शादी करके राजेश की दुल्हन बनकर उनके साथ उनके बंगले आशीर्वाद में शिफ्ट हो गईं। डिम्पल और rajesh khanna की शादी किसी ड्रीम वेडिंग से कम नहीं थी। जब सुपरस्टार rajesh khanna और डिम्पल शादी के बंधन में बंधे तो शुरुआत में सब ठीक रहा, लेकिन देखते ही देखते दोनों के बीच छोटी-छोटी नोकझोंक होने लगी और उनके रिश्ते में दरार पड़ने लगी। देखते ही देखते साल उन्नीस सौ चौरासी में दो प्यार करने वाले एक दूसरे से अलग हो गए, लेकिन दोनों में से किसी ने भी आगे आकर इस रिश्ते को बचाने की कोशिश नहीं की और डिम्पल ने कुछ समय बाद फिर से फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। कमबैक के बाद उन्होंने अनिल कपूर के साथ फिल्म सागर में काम किया। इसके अलावा उन्होंने एक से बढ़कर एक फिल्में दी। शादी के बाद वह रुद्राली, गर्दिश, क्रांतिवीर और काश, दृष्टि जैसी फिल्मों में नजर आईं। डिम्पल कपाड़िया ने तब कहा था कि राजेश बहुत अलग सोच रखने वाले इंसान थे। शादी के बाद उन्होंने फील किया कि वे दोनों बहुत अलग हैं, या कह सकते हैं कि शायद वे उस चीज़ को समझ ही नहीं पा रही थीं क्योंकि उनकी उस वक्त उम्र बहुत कम थी। इस वजह से उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था कि उस आदमी के साथ क्या हो रहा था जो कि एक सुपरस्टार था। वे कभी भी स्टार्स और उनके स्वभाव को नहीं समझ पाईं क्योंकि वे उस तरह के इंसान नहीं हैं। डिम्पल ने कहा कि एक बार हम सब एक फंक्शन के लिए प्राइवेट फ्लाइट से अहमदाबाद के लिए रवाना हुए थे और बचपन से ही वे बहुत ड्रामेबाज थी और राजेश उनके बगल में बैठे हुए थे। वे उन्हें देख रही थी और देखते हुए उनसे कहा कि वहाँ तो बहुत भीड़ होगी, आप मेरा हाथ पकड़ोगे ना? और राजेश ने भी बिना किसी झिझक के कहा, हाँ बिल्कुल। तब डिम्पल ने कहा कि हमेशा के लिए, और बस यह वही एक समय था, उसके बाद जो हुआ वो सब आपके सामने है। वहीं rajesh khanna को कुछ लोगों द्वारा गलत समझा जाता था, लेकिन काम के मामले में वह बहुत ईमानदार थे।
उनके साथ एक ही दिक्कत थी कि अगर 9 बजे की शिफ्ट होती तो वे 12 बजे आते थे। और एक बार वे मद्रास में हाथी मेरे साथी की शूटिंग कर रहे थे और इस फिल्म के निर्माता चिन्नप्पा थेवर बहुत सख्त व्यक्ति थे, इसलिए वह सुबह 9 बजे rajesh khanna को लेने के लिए एक आदमी भेजते थे, लेकिन तब भी rajesh khanna 12 बजे ही सेट पर पहुंचते थे। उस दौरान वे एक बहुत बड़े हीरो थे और तब थेवर ने एक आदमी को नौकरी पर रखा और जैसे ही rajesh khanna आते थे, थेवर उस आदमी को पीटने लगते और गालियां देने लगते। वह चिल्लाते और कहते कि क्या हम तुम्हें पैसे नहीं देते, तुम देर से क्यों आते हो? और ऐसा कई दिनों तक चला और फिर rajesh khanna समझ गए कि क्या हो रहा है। इसके बाद उन्होंने धीरे-धीरे सही टाइम पर आना शुरू कर दिया। rajesh khanna ने जो स्टारडम फिल्म इंडस्ट्री में देखा था वह किसी और के हिस्से में नहीं आया। rajesh khanna ने में सफलता का इतना जुनून था कि वह इसके लिए कुछ भी कर सकते थे। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में आराधना फिल्म से उनकी सफलता का जो दौर शुरू हुआ वह लगातार पंद्रह हिट फिल्मों के साथ साल उन्नीस सौ बहत्तर में अपना देश फिल्म के साथ रुका और इसके बाद उन्हें सफलता के लिए लंबा इंतजार करना पड़ा और फिर बाद में उनकी फिल्म अमरदीप ने rajesh khanna को इस बुरे दौर से उबारा। वहीं rajesh khanna को शर्त लगाने का बहुत शौक था और इसकी वजह थी कि वह शर्त में हमेशा जीतते थे, लेकिन rajesh khanna कभी बड़ी शर्त नहीं लगाते थे। उनकी शर्त सिर्फ एक रुपए की होती थी। साल उन्नीस सौ नवासी में जब उन्हें सफलता का बेसब्री से इंतजार था तो उन्होंने एक बार फिर यही नुस्खा आजमाया। rajesh khanna कहते थे कि जब भी उन्हें कोई चीज़ हर हाल में चाहिए होती है तब वे किसी से एक रुपए की शर्त लगाते हैं, क्योंकि वे हमेशा शर्त जीतते हैं। और उन्होंने अमरदीप फिल्म में की रिलीज से पहले ही यही किया था। उन्होंने अपने एक दोस्त के साथ एक रुपए की शर्त लगाई कि उनकी यह फिल्म हिट हो जाएगी और नतीजा यह आया कि करीब पाँच साल के बाद कई फ्लॉप फिल्मों के बाद अमरदीप rajesh khanna की पहली हिट फिल्म बनी और इसके बाद उनकी फिफ्टी फिफ्टी, थोड़ी सी बेवफाई, दर्द, धनवान, कुदरत, अवतार, सौतन, अगर तुम ना होते जैसी फिल्में आईं, जिन्होंने rajesh khanna का करियर बनाए रखा। अमरदीप में rajesh khanna का काम इतना सराहा गया कि उन्हें साल उन्नीस सौ अस्सी के फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर के लिए नॉमिनेट किया गया। हालांकि ये अवार्ड अमोल पालेकर के खाते में गया। वहीं हिंदी सिनेमा के लवर बॉय के नाम से मशहूर rajesh khanna का लड़कियों के बीच इस कदर क्रेज था कि वो उनके एक इशारे पर जान देने तक को तैयार थी। काका के लिए दीवानगी का आलम यह था कि लड़कियां अपने तकिए के नीचे एक्टर की फोटो लेकर सोती थी। rajesh khanna अपने अफेयर और अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी काफ़ी चर्चा में रहे हैं। फिल्म इंडस्ट्री में rajesh khanna को प्यार से काका कहा जाता था।
जब वे सुपरस्टार थे तब एक कहावत बहुत मशहूर थी कि ऊपर आका नीचे काका, चारों तरफ काका ही काका। लड़कियों के बीच rajesh khanna बहुत पॉपुलर थे। लड़कियां उन्हें खून से खत लिखा करती थी। कुछ ने तो उनकी फ़ोटो से भी शादी कर ली थी और कुछ ने अपने हाथ व जांघ पर उनका नाम तक गुदवा लिया था। rajesh khanna का नाम कई एक्ट्रेस के साथ जुड़ा और डिम्पल कपाड़िया से शादी के बाद rajesh khanna टीना मुनीम के साथ रिलेशनशिप में रहे। काका टीना से बेपनाह मोहब्बत करते थे और वे दोनों साथ में ही रहने लगे थे। काका इस रिश्ते को छुपाते भी नहीं थे। rajesh khanna टीना को इस कदर चाहते थे कि दोनों एक ही टूथब्रश यूज करते थे। वहीं rajesh khanna का नाम हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में बड़े ही सम्मान के साथ लिया जाता है। उन्हें बॉलीवुड के पहले सुपरस्टार होने का श्रेय जाता है। rajesh khanna ने कई दशकों तक बॉक्स ऑफिस पर राज किया है और बैक टू बैक 16 हिट फिल्में देने का रिकॉर्ड भी बनाया। और एक समय था जब हर तरफ rajesh khanna की तूती बोलती थी।